पूर्णिंग दिर स्ट्रेंट्स मैं महासिंग नारवाल व्यकात जी विज्ञान विशय की ओलाइन कक्षा में आपका हर दिख स्वागत करता हूं प्यारे विद्यार्थ्यों कल की वीडियो में हमने देखा था अधी चर्म और इसके प्रमुकिस्तरों के बारे में आज हम दे सबसे पहले हम बात करते हैं चर्म की जो चर्म है यह है आप जानते हैं कि त्वचा का दूसरा भाग है कहां होता है अधी चर्म के ठीक नीचे होता है तेसे हम बोलें कि त्वचा में अधी चर्म के नीचे अधी चर्म के नीचे इस्थित भाग को कि चर्म कहते हैं कि इसकी परिवासा हो गई कि चर्म क्या होता है और कहां पाजाता है मानव के सरीर में जो त्वचा है उसके दो भाग होते हैं अधी चर्म और चर्म इस अधी चर्म के ठीक नीचे वाला जो दूसरा भाग है वही चर्म कहलाता है तो परिवासा बनी तो अच्छा में अधी चर्म के नीचित भाग को भी चर्म कहते हैं पूर में हम दोनों की अंतरों में पढ़ चुकी हैं कि अधी चर्म है यह है पतला होता है और चर्म है यह मोटा होता है यह कंपेजिन करें अधी चर्म और चर्म का तो अधी चर्म की तुल नामे चर्म है कि लगबग दो से तीन गुना अधित मोटा होता है कि अच्छा उसके बाद हम बात करते हैं आगे कि चर्म के इस तरों के बारे में कि चर्म के इस्तर कि चर्म के दो इस्तर होते हैं कि पहला इस्तर कहलाता है पैपी लड़ी इस्तर और दूसरा इस्तर है वह कहलाता है कि जाली का इस्तर कि चर्म के दो इस्तर होते हैं अधी चर्म के पांच इस्तर होते हैं कि यहां अधी चर्म के इस्तरों को हमने कल प्रड़ लिया था आज हम चर्म के इस्तरों के बारे में देखेंगे नाम अपन देख चुके हैं पैपिलरी और जाली का इस्तर इनका पॉजिशन कहां होता है यह कल हमने कुछ हद तक चित्र में समझा था कि अधिचर्म वाले भाग की अनुपर स्कार्ट अपन देखें तो उसमें हम यदि देखें तो आप समझ सकते हैं कि जैसी यह मान लिए अधिचर्म हो गया और उपर वाला भाग और नीचे वाला जो भाग है यह मान लिए चर्म हो गया तो आप देख रहे हैं कि यहां से लेकर यहां तक यह अधिचर्म और यहां से लेकर यहां तक यह चर्म भाग है अधिचर्म के नीचे होता है और यह कंप्लीट क्या होगी कंप्लीट होगी तो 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 में एक उपर वाला बहुआ इस दिझितए जो बहार की तरह होता है अधी आधी चर्म करना ज disclose भूए पांच इस तरों के बाले में बटा है एक सबसे बाहर फिर अंदर फिर अंदर फिर अंदर फिर अंदर ऐसे पांच इस्तर जो होते हैं इन में जो सबसे भीतर वाला इस्तर है उसको हम कहते हैं कि अंपुर्ण इस्तर अधी चर्म में सबसे भीतर वाला सबसे अंदर वाला इस्तर है उसमें एक है उपार की तरफ और एक हैं नीचे की तरफ तो सपोज कीजिये कि यह है ऐसे यह नीचे वाला इस्तर और दूसरा जो है यहां तक मान लीजिए यह है इसका उपर वाला इस्तर तो चर्म के दो इस्तर हो गए इन दोने इस्तरों को हम यदि नामांग की तरी तो यह वाला हो गया पैपिलर इस्तर और यह वाला हो गया जाली का इस्तर चर्म का यह वाला पैपिलर इस्तर और नीचे वाला हो गया जाली का इस्तर तो आप दूनों में देख रहे हैं कि जो जाली का इस्तर है यह नीचे है और पैपिलरी इस्तर है यह उपर है तो यहां मैं लिख देता हूं हो गया यह पैपिलरी इस्तर और नीचे वाला हो गया यह जाली का इस्तर अब इन दोनों इस्तरों की वारे में हम थोड़ा डिटील देखें तो पहला इस्तर ले लेते हैं है है तो यह पैपिलरी इस्तर है कि अधि इस्तर कहां है अधी चर्म के इंके नीचे है अधी चर्म के अंकुर इस्तर के तो नीचे है और चर्म के जालिका इस्तर के ये उपर है तो हम बोल सकते हैं तो अच्छा में अधी चर्म के अंकुर इस्तर के नीचे तथा चर्म के जालिका इस्तर के उपर वाले भाग को पैपी लरी इस्तर के ते यहां अंकुर इस्तर के ठीक नीचे इस्तित भाग है चर्म का ऐसे बोल सकते हैं कि चर्म का अंकुर इस्तर से ठीक नीचे वाला भाग पैपी लरी इस्तर कहलाता है कि दूसरी वात अपन करते हैं इन दोनों का कंपेर्जिन करेंगे पैपिलरी और जालिका इस्तर की तो तैपिलर इस्तर है जालिका इस्तर की तुलना में पतला होता है यह है जाली का इस्तर की तुल नामें पतला बता है लियर स्ट्रेंट्स किसे रटना नहीं है इसे सीधर समझना है पहले हमें इसकी पोजिशन बतानी है दूसरे नमबर पे जोनों इस तरों का कंपरजिन करना है कि कौन पतला है कौन मोटा है तीसे नमबर पे यह देखना है कि इसमें क्या-क्या भाग पाए जाते हैं तो कि इसका पॉजिशन आपतर देख चुकिये हैं ने नीची पाए जाता है दूसरा करें तो चरम में ही बात करें तो चर्म में जाली का इस तरके ठीक ऊपर वाला भाग है तुन से तो नमबर तू में कोन मोटा है कुन पतला है तो जाली का इस्तर पतला है पतला है किस से पतला होता है आपको देखें तो इसमें कौन कौन से भाग पाई जाते हैं इसके अंदर मुख्य रूप से आप देखेंगे आप स्वेत कोलेजन तन्तू स्वेट पोलेजन तंतु पीले लचीले तंतु और रुधिर महिन्या कि यह चीज़े इसमें पाई राती है चर्म के पैपिलर इस्तर में स्वेट रंके कोलेजन तंतु और पीले लचीले तंतु तथा रुधिर महिन्या उपस्तित होती है कि इसके बाद हम यह देखेंगे कि जो जाली का इस्तर है यह है कहां पाय जाता है और इसमें कौन-कौन सी चीज़े होती है यह इसकी तुलना में कैसा होता है यहां जाली का इस्तर जो है कि आप देख रहे हैं कि चर्म में पैपिलर इस्तर के ठीक नीचे है उपर कौन सा है पैपिलर इस्तर नीचे वाला कौन सा है जाली का इस्तर किसके अंबर चर्म वाले भाग के अंदर है , आजिंगता है यह सिदह बोलें टो अलेत कांब निचे है तो संपोण दोशा में सबसें निचले वाले स्तर को ही हपन जाली का इस्तर कहते हैं कैसे भी उसे फरीवासित कर सकते है अम और यहां जाली का इस्तर की बात कर रहे हैं किस्ता है किस तर यह है चर्म में कि चर्म के यह है कि चर्म में पैपी लरी इस तर से कि नीचे पाया जाता है कि चर्म में पैपी लरी इस्तर से नीचे पाया जाने वाले इस्तर को कोई जाली का इस्तर कहते हैं तो इसमें परिवासा बन गई चर्म में पैपी ले इस्तर से नीचे वाले इस्तर को जाली का इस्तर कहते हैं दूसरे इस्तर में हमने क्या देखा पहले पॉइंट में हम बताते हैं उसकी पॉजिशन उसकी इस्तिति की यह कहां इस्तित है किसके उपर किसके नीचे है दूसरे नंबर में हम यहाँ पर याद रखने के लिए अपने तरफ से लिख देते हैं मोटा ही कि यह मोटा है या पत कि हम बोलेंगे यह है कि पैपी लड़ी इस्तर से मोटा हो तो यह मोटा हो गया नेस्ट बात देखते हैं कि इसमें कौन-कौन सी चीजें उपस्तित पाई जाती है तो उपस्तिति की बात करते हैं कि इसमें कौन-कौन सी चीजें पाई जाती है इसके अंदर आप देखेंगे कि तो अच्छी गरंथियां पाई जाती है जिनके बारे माग आगे पड़ेंगे इसके अलावेस में तो अच्छी यह करें कि संवेदांग पाई जाते हैं रोम कांड इसमें होता है कि तंत्रिकाइं इसमें पाई जाती है कि तो आज के वीडियो में हमने यह सीखा है कि जो तच्छा का दूसरा भाग है चर्म जहें कि कहां होता है किसे कहेंगे और इसके कौन-कौन से स्थर है उन इस तरों की क्या-क्या विश्य स्थर है इसके बाद आगे नेक्स्ट वीडियो में कर दो